हेलो एवरीवन वेलकम तो गेट अकैडमी और परमपरिवित द्यारतियों आज हमारे साथ में यहां पर है हुमायून शेख इन्हों ने रैंक लाया है 107 इंस्टुमेंटेशन ब्रांच से तो इन से हम बात करते हैं जानते हैं और इन्हों ने अपनी प्रिपरेशन जो है वो कॉलिज में हम थे कर हैं पर 47 मिन हम ने पर्रिपरेशन को भी जारी रखा तो बहुत-बहुत congr 모르 uniform कि थे जो सॉ स्ठार्ट करते आं बात करते हैं आपसे और जानते हैं कैसे अपने अपनी प्रिपरेशन पारिए और फरस्ट जब आपने अभी लिखा पहले जब गेट लिखा था तो दोनों में क्या अंतर था तो गेट की प्रिपरेशन आपने कब से स्टार्ट करी थी गेट की प्रिपरेशन तो मैं जब यहां पर थाड़िया था तो लोकाल ओफ लाइन से कोचिंग लिया था तो मैं इतना ज़्यादा सीरियास नहीं था जब फोकस्ट नहीं था तब जब फोर्ट यह के बाद मैं सोचा जे एक जान दिया तो मेरा इतना ज्यादा अच्छा नहीं रहा तो जब तुम आफ लाइन पढ़के जब तुम ने गेट दिया था जहां पर भी तुम कॉलकता में पढ़ रहे थे गेट केड में तो हमारा है नहीं वहां पर तो वहां पर जहां पर भी आपने पढ़ा फिर उस time पर rank क्या रहा? Sir rank मेरा around 1200 आया था तो तो हुझा हुझा चैक है 1200 आया था उस time exam देने के time लगा की तो यह जो question है और तैयर ही कर लिए था था तो अच्छा हो जाता था इसलिए मैं फिर से एक बार गेट दिया हूँ इस साल और मेरा इस साल रेंग आए 107 बहुत ही बढ़िया तो उसके बाद फिर आप गेट अकेडमी से कैसे एसोसेट हुए कैसे पता चला कि भाई ये गेट अकेडमी है इसलिए पर तेर के बाद ही जब मैं फिर सोचा जिए मैं मैं अच्छा पर चाहिए तब भी गेटमी मैं ओनलाइन देखा यूटूब में यूटूब में बहुत जाड़ा सेशन है गेटमी का बहुत आप अच्छा लग दा था अल्मोस्ट में इस साल मतल़ा 2022 के लिए अल्मोस्ट इंस्ट्रुमेनिशन रिलेटेट सारे टीचर का ज कि अच्छा आप पड़ते थे उस टाइम पे वीडियो आप कैसा देखते थे मतलब लाइव और रिकॉर्डेट देखते थे मितलब कैसा लगता साल्गता था अच्छा नजब्लाओं में रिकॉर्डेटी ज्यादा पसंद करता था मतलब वान फैव और प्ष्डर करके लोगों का यह रहता है मैं देखा हूं कि सर अब जो भी ड्रॉपर लेते हैं बच्चे ड्रॉपर जो रहते हैं यह जो पास आउट रहते हैं उनका धीरे से थोड़ा सा स्टेडी को लेकर पेशन्स लेवल कम हो जाता है उनको लगते हैं जल्दी जल्दी खतम करना है प्रॉपर बैश्वाला बच्चा है इसको जल्दी से पता क्योंकि एक बार रहिसान पड़ा होता है अच्छा तो जब आप उसके बाद रिकॉर्टेट देखते हैं नोट्स वगर भी बनाते थे साथ में कुश्चन सॉल्विंग अप्रोच जो भी कुश्चन में जो भी कु सारे वीडियो ही में देखा हूँ कैसा आपको फीलिंग आई और क्या आपको अंतर लगा उस ओफ-लाइन जब आप कर रहे थे और जब आप फिर यह पढ़ा अपने कुश्चन का लेवल देखा होगा कि गेट अकैडमी में किस लेवल पर हम लोग बात करते हैं तो उससे पर जो आपको करना है इसलिए में तो सिरियस्ली करता था और केट अकैडमी का कुश्चन भी और कॉलिटी कुश्चन था तो मतलब बहुत अच्छा लगदा था मतलब कुश्चन करकर भी वह सेटिसरा सेटिसरा सें आता था कि मुझे मैं ठीक डरेक्शन में जा रहा हूं अ मतलब पिछले साल से तो मतलब जब पॉर्ट्या के टाइम जब हुआ था उससे तो आच्छा हुआ है इसलिए मेरा रेंग अच्छा है बहुत ही बढ़ी अच्छी बात है और पढ़ाई के टाम पर सेल्फ साटिस्फेक्शन मिलना यह बहुत इंपॉर्टेंट होता है इसके कि ऐस पैर्च इसकी क्या देते हैं कि स्टूध का जो पिशंश लेवल रहता है मैं ड्रॉपर्स की बात कर रहा हुं तो वह स्पैशन्ज कि मेरा मोटिव था कि डोल था कि प्यासी में जाना है तो सब बच्चे मेरा दोस्तों सब जॉब कर दा था ता अब मुझे लग झाज अटकि मैं कर सकता हूं जब भी करना है इस साल और कोई चॉइस नहीं है तब ही मैं फिर से पढ़ाय में चालो हो जाता है तो डिमोटिवेट तो आता था